हेलो स्टूडेंट्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। आपके राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड RSSB LDC 2024 का आपका रिजल्ट आ चुका है। कट ऑफ उसकी जारी की जा चुकी है। लगभग हम बात करें तो सभी की कट ऑफ सेम रही है, कोई ज़्यादा फर्क नहीं रहा है। 180 के आसपास कट ऑफ घूमी है, ये कट ऑफ आपकी रही है। अब जो स्टूडेंट्स इस कट ऑफ को पार कर चुके हैं, फेज फर्स्ट जिन्होंने पास कर लिया है, अब उनका सेकंड फेज होगा, टाइपिंग होगा। देखो एक चीज़ तो सबसे पहले सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको बता दूं, आपको सिलेबस और टाइपिंग दोनों को साथ लेकर चलना पड़ेगा। ये मत सोचना कि मैं टाइपिंग तो बाद में कर लूँगा, सिलेबस पहले सिलेबस पे ध्यान दे देता हूँ। देखो एक दो घंटे में कुछ नहीं फ़र्क पड़ेगा, लेकिन टाइपिंग को भी आप साथ साथ टाइम दो। और जिन बच्चों को टाइपिंग बिल्कुल नहीं आती उनको तो ध्यान देना ही देना है, तब आपका फाइनल में जाके सिलेक्शन होगा, ध्यान रखना। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, दोनों को साथ लेकर आपको चलना है, ठीक है। अब हम सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारी बात इसमें रहने वाली है वो है कि जो शासन सचिवालय है, जिससे ज़्यादातर स्टूडेंट ये चाहते हैं इनको शासन सचिवालय मिले, सचिवालय में इनकी नौकरी लगे, ताकि पूरी ज़िंदगी पूरी उम्र उनकी वहीं नौकरी चलती रहे, मतलब उसी डिपार्टमेंट में चलती रहे। हालांकि आपको जैसे डिपार्टमेंट उसी में रहोगे, उसी बिल्डिंग में रहोगे, दूसरी जगह काम पे लगाया जा सकता है, लेकिन जीवन भर आप वहीं रहोगे। ऐसा नहीं है कि आपको जैसे सचिवालय से आपको बाड़मेर लगा दिया, जैसलमेर, ये कभी नहीं होगा, लाइफ टाइम आप रहोगे वहीं। अब ये पाँच सौ चौरासी पोस्ट हैं, यहाँ पे आपको नौकरी लगने के लिए अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ेगी। आप कितने नंबर लेकर आएंगे, क्या आपकी स्ट्रेटजी रहेगी, कैसे आपके नंबर लाने हैं और क्या आपको टाइपिंग में करना है, वो आप ढंग से अच्छे से समझ लेना। क्योंकि देखो सचिवालय में अगर नौकरी लग गई तो आपके बल्ले बल्ले है, प्रमोशन बहुत अच्छे हैं, हर चीज़ में मज़े हैं। सचिवालय में नौकरी लगने का सीधा मतलब हो गया अब आप तैयारी करना भी छोड़ सकते हो, चाहे आगे की तैयारी मत करो, अच्छी आपका अच्छा जीवन आपका निकल जाएगा, कोई इश्यू आपके नहीं आएगा, नौकरी आपकी अच्छी निकल जाएगी। देखो लिपिक ग्रेड सेकंड आपके, ये देखो ये आपके शासन सचिवालय की हैं, लिपिक ग्रेड सेकंड शासन सचिवालय, पद कोड जीरो वन, कितनी कितनी पोस्ट है वो भी दिखा रखा है इसमें। पाँच सौ चौरासी में से सामान्य में बात करें एक सौ इक्यावन, सामान्य महिला की तैंतालीस है, विधवा सत्रह है, इस तरह से। और ये चार अलग से दे सक दे रखा है, परित्यक्ता चार है। ऐसे सब में इसको बांटा हुआ है, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, इस तरह से ये पोस्ट डिवाइड करी गई हैं सारी आपके, ठीक है।
देखो एक बात और समझना, अगर आप सचिवालय सोचकर तैयारी करोगे तो नौकरी तो आपकी हंड्रेड परसेंट लग जाएगी। और आप ऐसे सोच के तैयारी करोगे कि मैं तो कहीं भी नौकरी लग जाए, नहीं लगेगी। सचिवालय को माइंड में रखकर आप तैयारी करोगे ना, नौकरी हंड्रेड परसेंट लगेगी और ज़्यादातर चांस रहेंगे कि आप सचिवालय में ही लग जाओ, क्योंकि वहाँ की नौकरी आपको शानदार नौकरी निकलेगी, अच्छा आपका बढ़िया जीवन निकलेगा, अच्छा प्रमोशन आपका रहेगा। अदर में आप बात करें, जैसे अभी मैं आपको बताऊँ, जैसे अभी वर्तमान में मैं सेशन कोर्ट में एलडीसी में पोस्टेड हूँ। 2018 में मैं लगा था, मेरी जॉब 2018 की है, ठीक है। अब 2018 के बाद हम बात करें 2024 आ गया, लेकिन अभी तक भी प्रमोशन नहीं हुआ। यही अगर आप सचिवालय में लगोगे, तीन चार साल में आपके प्रमोशन होंगे, अच्छे अच्छे प्रमोशंस आपको वहाँ पे मिलेंगे। और अदर डिपार्टमेंट पे भी आप बात करोगे तो प्रमोशंस वहाँ अच्छे खासे नहीं है। आप खुद सोच के देखो, चौबीस सौ ग्रेड पे पे लगोगे, तीन साल बाद अट्ठाईस सौ ग्रेड पे, फिर छत्तीस सौ ग्रेड पे, फिर बयालीस सौ ग्रेड पे अच्छी खासी सैलरी मिलेगी, अच्छी खासी आपकी रेपुटेशन होगी। इसलिए सचिवालय ज़रूरी है। तो थोड़े दिनों की आप मेहनत कर लोगे ना, ये दो एक महीने जो आपके पास है, ढंग से अच्छे से मेहनत कर लोगे ना, सचिवालय ले जाओगे। अब समझना सचिवालय आप मिलेगा कैसे, कैसे लगोगे, आपको क्या क्या करना इसमें पड़ेगा वो समझना आप। देखो आपके जो पेपर होगा, जैसे 11 अगस्त आपको जो पेपर होगा उसमें आप ध्यान देना, ये आपको पेपर में करना है। एक तो ये नंबर लाने हैं आपको और एक ये नंबर आपको लाने हैं, दोनों ही ज़रूरी हैं। ये दोनों में अच्छा स्कोर करोगे तब जाके सचिवालय आपको मिलेगा। जैसे फेज़ फर्स्ट में आपके रहेगा सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान और गणित, सामान्य हिंदी और अंग्रेजी। तीन तीन घंटे का आपको समय दिया जाएगा। पहले तीन घंटे इसमें देंगे, फिर तीन घंटे इसमें आपको देंगे, बीच में थोड़ा गैप दे देंगे। सौ नंबर यहाँ लाओगे, सौ नंबर यहाँ लाओगे, मतलब जो जीके है वो ढंग से अच्छे से करना पड़ेगा, साइंस करनी पड़ेगी, मैथ करनी पड़ेगी। जीके में करंट अफेयर भी आ जाएगा आपके, बाकी राजस्थान वाला कंप्लीट आपके वो जीके है, सिलेबस में दे रखा वो सारा आपके आएगा। जीके के क्वेश्चंस मैं आपको यूट्यूब पे भी करवाता रहूँगा, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, वहाँ से भी आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। वैसे भी आप यूट्यूब पे सर्च करना, एक बार सर्च ज़रूर करना, रेंडमली सर्च करना कि राजस्थान के मेले त्यौहार, राजस्थान के लोक देवता, आपको DENIL CLASSES के वीडियो टॉप पर मिल जाएंगे और काफ़ी कम समय में आपके वो सारी चीज़ें समझ में भी आने लग जाएंगी। देखो जो कम समय में अच्छी चीज़ें पढ़ना चाहते हैं वो DENIL CLASSES से हाथों हाथ जुड़ते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लेते हैं, क्योंकि उनको पता है कम समय में अच्छा नॉलेज यहाँ पर मिल जाता है। और जल्द ही आपके जो एलडीसी वाला है इसकी मार्केट में टेस्ट सीरीज MODEL PAPER भी आपको मिल जाएंगे, शानदार MODEL PAPER मिलेंगे, एग्जाम लेवल वाले, सचिवालय में आपको लगाने वाले MODEL PAPER आपको मिलेंगे।
तो 100 नंबर 100 नंबर 200 नंबर यहाँ हो गए। फिर 100 नंबर का ये खेल भी है, ध्यान रखना, ये 100 नंबर भी बहुत ज़रूरी हैं। इन 300 नंबरों को मिलाकर जो स्टूडेंट ढाई सौ, दो सौ चालीस से ढाई सौ तक पहुँचेगा ना, उसका सचिवालय पक्का हो जाएगा। लगभग बात करें तो 240 से 250 नंबर तक आपको पहुंचना पड़ेगा सचिवालय में लगने के लिए। यहाँ अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी, उसके बाद में यहाँ पे भी ध्यान देना पड़ेगा। आपके स्पीड टेस्ट भी है और आपके दक्षता परीक्षण भी है, एफिशिएंसी का टेस्ट भी है। जैसे DENIL CLASSES की ऐप पर आप जाकर देखोगे, हाई कोर्ट की एफिशिएंसी मैंने वैसे डाल रखे हैं, वही आपकी आती है। तो गति परीक्षण भी है, दक्षता परीक्षण भी है, ऐसे इंग्लिश में भी है। मतलब हिंदी इंग्लिश दोनों की टाइपिंग है और दोनों में ही आपके एफिशिएंसी भी साथ साथ पूछी जाएगी। जैसे हिंदी टाइपिंग 25 नंबर की, एफिशिएंसी 25 नंबर की, इंग्लिश टाइपिंग 25 नंबर की, एफिशिएंसी 25 नंबर की। इस तरह आपके प्रश्न बनेंगे। अब ये जो 100 नंबर का खेल आपके यहाँ पे नीचे दिखा रखा है, यहाँ 100 में से 100 या 100 में से 90 प्लस नंबर किसके आएंगे? 35 की स्पीड वाले के नहीं आएंगे। अगर आप सोचते हो आपकी 35 की स्पीड आएगी और आप यहाँ से 100 में से 100 ले आओगे, नहीं ला पाओगे। आपकी स्पीड 50 प्लस होगी तब जाके आप ये स्कोर कर पाओगे। 50 प्लस की स्पीड जब होगी, हिंदी इंग्लिश दोनों में होगी, एफिशिएंसी आप ढंग से अच्छे से सीख लोगे, तब आप 100 का स्कोर या 90 प्लस स्कोर कर पाओगे। जैसे कई स्टूडेंट है जो 60-70 की स्पीड कर रहे हैं, वो 100% 95 से 100 तक आराम से इतने नंबर ले आएंगे। एफिशिएंसी का भी साथ साथ जब ध्यान रखेंगे। तो जब इन दोनों को मिलाकर आप 300 में से 250 नंबर तक ले आओगे तब आपको सचिवालय मिल जाएगा। और अब जो आपके पास समय बचा है, इस समय में जितना हो सके क्वेश्चंस पे आप टाइम दो, क्वेश्चंस ज़्यादा निकालो, टाइपिंग साथ साथ करो, लगभग 1 से 2 घंटे आप टाइपिंग को दो, या आप काम साथ साथ रेगुलर करो। अब देखो यहाँ पे भी एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूँ, नंबर कहाँ अच्छे लाए जा सकते हैं, कौन सी चीज़ फिक्स होती है जहाँ नंबर लाए जा सकते हैं। ये वाला पोर्शन यहाँ पे 100 में से 100 नंबर लाए जा सकते हैं, मैं आपको बता दूं। और आप देखना स्टूडेंट लेकर भी आएंगे, यहाँ 100 में से 100 स्कोर किया जा सकता है। दूसरी, ये जो आपके ये 100 नंबर वाला दिख रहा है, यहाँ भी लगभग 100 या 90 तक आप पहुँच सकते हो। प्रयास करोगे यहाँ पर भी आप पहुँच जाओगे, इतना स्कोर आप कर लोगे। तो आप टारगेट क्या रखना, टारगेट किस तरह से बनाना कि मेरे को जो टाइपिंग वाला है वहाँ पे मेरे को 100 में से 100 स्कोर लाने हैं। एक स्ट्रेटजी बता देता हूँ, जिस तरह से आप चलोगे इतने नंबर आप ले आओगे। 100 में से 100 नंबर मेरे को यहाँ लाने हैं। दूसरी बात मैं आपको बताऊँ, सामान्य हिंदी और अंग्रेजी यहाँ पे 100 में से 100 नंबर लाए जा सकते हैं, मेहनत करोगे क्योंकि फिक्स टॉपिक है वहाँ लाए जा सकते हैं। फिर भी ये मान लेता हूँ कि आप यहाँ 90 का स्कोर करते हो, ये मान लेता हूँ कि 90 का स्कोर करते हो, आपके नंबर हो गए 190। अब ये वाला जो पोर्शन है सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान और गणित, यहाँ 100 में से 100 नंबर लाना थोड़ा हार्ड होता है। करंट अफेयर कहीं से पूछ लेते हैं, जीके कहीं से भी पूछा जा सकता है। मैथ जिसकी अच्छी है वो मैथ में पूरे ले आएगा, साइंस जिसकी अच्छी है साइंस में ले आएगा। लेकिन सब कुछ अच्छा होना, ज़्यादातर स्टूडेंट आप देखोगे सब कुछ अच्छा नहीं मिलेगा। तो ये वाला पोर्शन है, अगर आप इस पोर्शन में 80 नंबर भी करते हो, 80 नंबर भी लेकर आते हो, तो हम बात करें 9 8 70 170 टोटल नंबर हो जाते हैं 270 हमारे पास। हम ये मान लेते हैं कि इसमें हमारे 100 में से 100 नहीं आए, पिचानवे नंबर ही आए। ये मान लेते हैं इसमें भी हमारे 90 भी नहीं आए, पिचासी नंबर ही आए, और इसमें भी हमारे पिचहत्तर नंबर ही आए, 15 नंबर और कम कर लो, फिर भी आप वहाँ तक पहुँच जाओगे, उस स्कोर तक पहुँच जाओगे। 250 प्लस वाले फेज़ में तो आप फिर भी पहुँच जाओगे। तो टारगेट ये रखना, अभी से टारगेट बना लो। टारगेट जो शुरुआत से फिक्स रखता है वो नौकरी लग जाता है। यहाँ मेरे को अच्छा स्कोर करना है, यहाँ मेरे को अच्छा स्कोर करना है, इस चीज़ में मेरे को उनको टाइम देना है जहाँ मैं अच्छे नंबर ला सकता हूँ। जैसे कई स्टूडेंट हैं उनको पता है यार इतिहास में नंबर अच्छे हमारे नहीं आएंगे, कोई बात नहीं, इतिहास को कम टाइम दो, थोड़ा बहुत देख लो बेसिक, बाकी जहां आप नंबर ला सकते हो, जैसे दैनिक विज्ञान में ला सकते हो, गणित में ला सकते हो, उनको समय दो। किसी की गणित ज़्यादा कमज़ोर है तो गणित में कुछ टॉपिक्स कर लो, बाकी आप सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान इसको टाइम दो, करंट अफेयर्स को टाइम दो। ये स्ट्रेटेजी आपको खुद को बनानी पड़ेगी कि मेरा कमज़ोर पार्ट कौन सा है, यह आपको देखना पड़ेगा। बाकी ये 100 वाला 100 है, आप यहाँ पे 100 में से 100 में अभी बता रहा हूँ ला सकते हो, इस पे ध्यान देना। यहाँ से भी आप 100 में से 100 90 प्लस पहुँच सकते हो। बस ये वाला पोर्शन है, इसमें आप ये देख लेना कि कहाँ मैं स्कोर ज़्यादा कर सकता हूँ, कहाँ मेरा स्कोर कम रहेगा। ये वाले 100 में आप 80 पहुँच गए, यहाँ जो मैंने बताई वो स्ट्रेटेजी अपना ली, 100% आपका सचिवालय आपको मिल जाएगा। तो एक तरीके से पढ़ना। देखो कई स्टूडेंट मैंने देखे हैं दिन रात पढ़ते रहते हैं, सिलेक्शन नहीं होता। कई ऐसे होते हैं जो डेली 5 से 7 8 घंटे पढ़ते हैं, स्ट्रेटजी से पढ़ते हैं। जैसे हम बात करते हैं यार ये तो कम ही पढ़ता था, सिलेक्शन कैसे हो गया, उसकी रणनीति अच्छी थी इसलिए सिलेक्शन हो गया। तो एक अच्छी रणनीति से चलो, तरीके से चलो, सिलेक्शन आपका 100% होगा। जल्द आपको पूरे राजस्थान में DENIL CLASSES के MODEL PAPER भी देखने को मिल जाएंगे, पूरे मार्केट में अवेलेबल होंगे, एग्जाम लेवल के अकॉर्डिंग होंगे। वीडियो को जितना उसके शेयर कर देना, DENIL CLASSES का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करना, वहाँ पे भी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता रहता हूँ। धन्यवाद।